tarak mehta ka ultachashma शो को लेकर एक बड़ी controversy खड़ी होती नजर आ रही है। इस वक्त माहौल ऐसा है कि जितनी गलत चीजें हैं वो इसी शो के साथ हो रही है, चाहे आर्टिस्ट का छोड़ना हो या फिर मेकर्स का आर्टिस्ट को नौकरों की तरह बिहेव करना हो या फिर आर्टिस्ट का पैसा रोकना हो। शो बदनाम ऑलरेडी हो चुका है और अब शो के कंटेंट पर भी उंगलियां उठ रही है। शो पर इस बार इल्जाम लगाया है कि ये जो शो जो हंसाने का दावा करता है, घर घर में इस शो को इसलिए पसंद किया जाता है कि ये शो सिर्फ और सिर्फ लोगों को हंसाता है। ये शो अब पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी में लिप्त हो गया है और अब पॉलिटिकल चीजें अपने शो में दिखा रहा है, कुछ ऐसी चीजें जो दो समुदाय के बीच या एक समुदाय को ठेस पहुंचाने का काम करती है। ये controversy शुरू हुई है tarak mehta ka ultachashma शो के एक सीन पर, जहां पर sodhi को टायर में फंसे हुए दिखाया गया। sodhi पूरी तरह से उनके हाथ सहित टायर के अंदर फंसे हुए नजर आ रहे हैं। इस शो की एक क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और कुछ सिख संगठनों का कहना है कि 1984 में जब सिखों के ऊपर दंगा हुआ था तो सिखों को इसी तरह से मारा गया था। sodhi को इस तरह से टायर में फंसाना संगठनों को 1984 के उन दंगों की याद दिलाता है और कहीं ना कहीं अभी जो माहौल चल रहा है खालिस्तान को लेकर और जिस तरह से टेंशन चल रही है, उसमें इस सीन ने और ज्यादा टेंशन बढ़ा दी है। सोशल मीडिया पर अब ये क्लिप वायरल हो रही है और punjab sikh तालमेल कमेटी ने कहा है कि वो tarak mehta ka ultachashma शो के खिलाफ केस करेंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि ये ऐसे ही लापरवाही में नहीं हुआ है, ये जानबूझकर किसी षड्यंत्र के तहत किया जा रहा है। शो से कुछ सिखों के खिलाफ नैरेटिव कायम करने की कोशिश की जा रही है। तो बड़ी controversy में tarak mehta ka ultachashma शो फंसा है और जल्द ही asit modi पर केस किया जाएगा। ये पहली बार नहीं है जब asit modi के ऊपर केस हुआ है। काफी आर्टिस्ट जो इस शो से निकले हैं, उन्होंने शो से निकलकर सबसे पहला काम यही किया है कि asit modi पर केस किया है।